नमस्ते। आज एक विशेष बात के लिए या विशेष विषय के लिए हम यहाँ हैं। ये कहा जा सकता है एक पवित्र वस्तु है, बहुत ही पवित्र वस्तु, बात जो आपको समृद्धि पर समृद्धि आपको दे सकता है। और कुछ अगर नापना चाहे तो किसी परिणाम को नापा जा सकता है, परंतु इससे प्राप्त जो परिणाम है इसे किसी से नापा नहीं जा सकता। ये एक से करोड़ और करोड़ों से करोड़ों गुना करते हुए कितना होगा वहाँ तक वह ले जाता है और हमें दैविक तक पहुँचा देता है। अर्थात ये हमारे और देव के बीच एक पुल का काम करता है, वहाँ पहुँचाने का काम करता है। ये डबल तिबल हमारी समृद्धि को और गुना पे गुना करता चला जाता है। हर एक धर्म का अपना अपना एक अछूत होता है, अनटचेबल, जैसे वो किसी को छूते नहीं, उसे नहीं छूते। लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जो हर धर्म के लोग उसे छूते हैं, अर्थात ये किसी भी धर्म से अछूत नहीं रहा है। और ये है जपमाला। जपमाला से आप समझ गए होंगे, बहुत से लोग इसे उपयोग करते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को सही तौर पर इसे कैसे उपयोग करना है शायद ही मालूम होगा। ये हमें दैविक से जोड़ता है। हम जब जपमाला को अपने उंगलियों में लेते हैं तो हम एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाते हैं और ये दुनिया हमें बिल्कुल हर चीज़ से परे कर दैव तक ले जाता है और दैविक से जोड़ता है। जपमाला हमें स्वर्ग से जोड़ता है, जपमाला हमें नक्षत्र से जोड़ता है, जपमाला हमें ग्रह से जोड़ता है और ये परमात्मा में लीन करने के लिए बहुत ही सहायक होता है। इसके जरिए अपढ़ लोग बुद्धिमान हो जाते हैं, जो लोग कुछ नहीं जानते वे लोग जानने लगते हैं, अर्थात अज्ञान से ज्ञान की ओर चले जाते हैं। जपमाला हमें ट्रांस की ओर ले जाता है। ट्रांस से तात्पर्य ये है कि हम जीवित रहते हैं, शरीर में जीव रहता है, लेकिन हम परमात्मा से जुड़ गए रहते हैं। ये इसका उपयोग हमें बहुत कहीं बहुत दूर तक हमें लेकर चला जाता है। उस जगह से जहां हम नहीं जानते, अर्थात अनजान से जानकार जगह तक हमें ये पहुंचा देता है और इस दुनिया से ब्रह्मांड तक हमें पहुंचा देता है। ये भूत, वर्तमान और भविष्य सभी के लिए सहायक है और ये हमें दैविक तक ले जाने में गुरु के माध्यम से बहुत ही सहायक होता है। जपमाला बहुत तरह के होते हैं, जैसे लकड़ी का रहता है, सिंथेटिक रहता है, प्लास्टिक का बना होता है, चारकोल का बना होता है, या किसी पत्तों से वह बीट्स बनाकर, जैसे मोती बोलते हैं ना, वैसे बनाकर बनता है। और कई तो हमें पता ही नहीं रहता वो किस चीज़ से बना है, उसका भी माला रहता है। मूंगे की माला रहती है, तुलसी के बीजों की माला होती है, और एक्का एक्का एक पेड़ है उसके फूलों से भी बनती है माला। और एक कच्चू कहा जाता है, ये ज़्यादातर नकारात्मक चीज़ों के लिए ज़्यादा उपयोग होता है, उसकी माला बनती है। हल्दी की माला रहती है, कमल के बीजों की माला, रुद्राक्ष की माला, स्फटिक की माला, और एक पवित्र घास जिसे दूर्वा घास कहा जाता है उसकी माला बनी रहती है, और कांच की माला बनती है, और यहाँ तक कि जेमस्टोन उसकी भी माला बनती है। किसी से भी माला बनाई जा सकती है, परंतु ध्यान के लिए जो माला बनती है वो 108 मोतियों की रहती है। मोती से तात्पर्य पर्ल नहीं, मोती ही नहीं, बल्कि जो बीट्स होती हैं छोटे-छोटे जिससे हम पिरोकर माला बनाते हैं वो कहा जाता है। तो इसमें चौवन बीट्स की भी माला होती है, सत्ताईस की भी होती है और 108 की। 108 जो है वो हम लोगों को ये दर्शाता है कि 108 पाद है। मतलब जैसे आप हॉरोस्कोप में कुंडली वगैरह में कहते हैं ना, एक पाद, दो पाद, तीन पाद, वो 108 पाद और 27 जो है नक्षत्र, इसके ऊपर 27 से जो नीचे रहता है उस माला का कोई भी मतलब नहीं होता है। ये सभी अलग-अलग परिणाम देते हैं। अब हमने जैसे इतनी मालाओं का नाम बताया आपको, हर एक माला जो है अलग-अलग परिणाम देता है। और खासकर ना कि केवल माला का जप बल्कि जगह का भी काफ़ी महत्व रहता है। अब जैसे हम कहेंगे कि हम घर में बैठकर आ, माला जप रहे हैं तो उसमें हमें केवल एक परसेंट ही लाभ मिल सकता है। और अगर पहाड़ों के पानी पहाड़ों के पास, समुद्र के पास या किसी तालाब, नदी, इसके किनारे अगर बैठकर हम जप करते हैं तो ये डबल अर्थात दो परसेंट हमें परिणाम देता है। लेकिन अगर जहाँ गाय बांधते हैं गौशाला, वहाँ अगर हम बैठकर जप करते हैं तो उसका परिणाम ही बहुत अलग होता है और ये परिणाम शत प्रतिशत रहता है। अब हम ये समझ सकते हैं कि हम लोग गांव को छोड़कर जो आज शहर में बसे हैं तो हम लोगों ने कितना कुछ खोया है। अब हमारी समझ में ये बात ज़रूर आती है। गिनने के समय, जब जप करने के समय जो गिना जाता है वो भी अलग-अलग है। कैसे? जैसे बताते हैं, बहुत ही ध्यान से, हमारा सारा ध्यान उस पर होना चाहिए, तभी हम परिणाम को पा सकते हैं। वैसे गिनने के समय जैसे उंगलियों के जो ये दिखते हैं ना, उंगलियों से हम गिन सकते हैं ऐसे, या कई लोग धागों से भी गिनती करते हैं, चौदह चौदह के बाद एक एक गांठ बांधते हुए आते हैं। लेकिन ये सब क्या है कि उनको ये सब करने के समय उनका ध्यान केवल गिनती में रहता है कि चौदह हो गया अब गांठ बांधो। तो इस प्रकार उनका जब ध्यान बंटता है तो वो पूरी तरह से ध्यान में जाकर अपने आप को ट्रांस में नहीं ला सकते। और ये और ये बहुत ही कम परिणाम भी देता है, केवल एक प्रतिशत। और जैसे ये हाथों की रेखाएं हैं उससे भी लोग गिनते हैं, ये करीब करीब आठ से दस प्रतिशत परिणाम देता है। और जो हमने कहा था एक पवित्र घास, जो दूर्वा घास है, इससे भी मोती बनाकर पिरोई जाती है और इससे भी जप किया जाता है और इसका जो परिणाम है वो एक करोड़ के पास रहता है। और एक और है फूल, वैजंती फूल कहा जाता है, जो ज़्यादातर जहाँ श्री कृष्ण का जन्म स्थान है उसके आसपास पाए जाते हैं, ऐसे कहा जाता है। और उसका परिणाम जो है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन रुद्राक्ष है, तुलसी माला है, स्फटिक माला है, ये एक करोड़ से गुणित होते जाता है, उतना परिणाम हमें ये देता है। अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप कौन सी माला से जप करना पसंद करेंगे जिससे आप देव तक पहुंच सकते हैं या उस स्थिति तक पहुंच सकते हैं जो आपको पूरी तरह से दैविक में मिलने के लिए समर्थ हो। और कौन सी माला से जप कर कर आप अच्छा परिणाम ले सकते हैं। असली स्फटिक मिलना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर ये असली स्फटिक आपको मिलता है तो उससे जप करना बहुत ही खास हो। तुलसी के बीजों की माला और छोटे-छोटे जो रुद्राक्ष हैं, हालांकि वो मिलना मुश्किल है, लेकिन उसका परिणाम भी खास अच्छा रहता है। किंतु खासकर जो बहुत ही असली स्फटिक है उसकी माला का जाप बहुत ही विशेष होता है। हम लोग इस साल जो आध्यात्मिक यात्रा पर गए थे बाबा जी केव टूर, बाबा जी गुफा जब हम लोग गए थे तो हम लोगों ने हमारे साथ आए सभी को एक एक स्फटिक माला हम लोगों ने दिया था, जो पूरी तरह से प्रमाण पत्र के साथ था। अब माला के बाद आते हैं बैग। जिस बैग में हम माला रखते हैं ना, लोग अपने गले में डालकर घूमते रहते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, ये भी बहुत खास है। ये कैसे? ये जो बैग के अंदर रहता है, ये बैग बिल्कुल उसी तरह है जैसे एक माँ के गर्भ में शिशु नौ महीने तक अपने आप को पूरी तरह सुरक्षित महसूस करते हुए रहता है, बिल्कुल वैसे ही ये बैग जो है माला को सुरक्षित रखता है। अब इसे कैसे गिनना है ये हम बताते हैं आपको। देखिए, ये उंगली जो जिसे अपन तर्जनी कहते हैं, ये उंगली मध्यमा और ये है अनामिका। तो आप तीनों उंगलियों से कर सकते हैं, आप ऐसे भी गिन सकते हैं, ऐसे भी गिन सकते हैं और ऐसे भी गिन सकते हैं, लेकिन खास जो महत्व है ये अनामिका उंगली की है। इसमें अगर आप रखकर अगर आप गिनते हैं तो इसका बहुत ही महत्व होता है। और हमेशा जो गिनती है वो ऐसे होनी चाहिए, अर्थात नीचे से ऊपर की ओर जाना चाहिए आपकी माला। हालांकि आप ऊपर से नीचे की ओर भी कर सकते हैं, कोई ग-, गलत नहीं है। लेकिन एक बात और आप ध्यान रखिए, इस माला में एक सौ आठ जो बीड्स होती हैं, इसके बाद एक ऊपर होता है जिसे गुरु भी कहा जा सकता है, इसे मेरु भी कहते हैं। मेरु, सुमेरु या गुरु। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि आप माला जपने के समय कभी भी आप उसे उ-, उसके ऊपर लागेंगे नहीं, अर्थात उसे आप जंप कर कर नहीं जाएंगे। जैसे ही एक सौ आठ आपका ख़त्म होता है, आप, आप उसे ऐसा घुमाकर वापस लीजिए, या जैसे आप ऐसे आते हैं माला को जब करते तो वापस आप ऊपर से नीचे आ सकते हैं, अगर आपको एक सौ आठ से भी ऊपर और जप करना हो तो। लेकिन खास ये ध्यान रखेंगे आप, जो उसका सुमेरु है, जो ऊपर का जो धागा रहता है ना, जहाँ से ये शुरू होती हैं मालाएं, उसको कभी भी आप लांघेंगे नहीं। और अगर आप जप माला से आप अपने कुल देवता का नाम, या गुरु का नाम या ओम नमः शिवाय का अगर आप जप करते हैं 108 बार, तो ये आपको बहुत दूर तक ले जाएगा। ये आपको कहना चाहिए कि आपको डिवाइन से मिलाने के लिए, भगवान से मिलाने के लिए, देव से मिलाने के लिए आपको ये एक सीढ़ी का काम करेगा। आपका जप केवल 108 बार आप ऐसे जप कर लेना बड़ी बात नहीं है। पूरी ईमानदारी से, पूरी निष्ठा से, पूरी शुद्धता से अगर आप 108 बार जिस किसी भी भगवान का, गुरु का, अपने कुल देवता का या ओम नमः शिवाय का नाम जप करते हैं तो ये आपको ट्रांस तक पहुंचा देता है। ये आपको एक अलग ही दुनिया में पहुंचा देता है जहां आप अपने आप को भूल जाते हैं। और याद रखिएगा, अगर आप अपने आप को भूल गए तो समझिए कि आप वहाँ पहुँच गए, उस लक्ष्य तक पहुँच गए जहाँ आपको पहुँचना था। और बार-बार इसी तरह जप करते हुए, पूरी तरह अपने आप को सचेत करते हुए, कंसंट्रेशन से आप जब जप करते रहते हैं तो आप बार-बार निर्विकल्प समाधि को अनुभव करेंगे। आप शुभ दिन हो आप लोगों का। नमस्ते। ओम सद्गुरु बाबा जी नमः। ओम सद्गुरु बाबा जी नमः। ओम सद्गुरु बाबा जी नमः।